करनाल के बयाना गाव में तीन मई को हुई लूट की वारदात को अंजाम देने के मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफतार कर लिया है जानकारी के मताबिक तीन मई को बदमाशों ने पहले कैंटर चालक के साथ मारपीट की थी और फिर उसके बात करीब 2,98,000 रुपए कैश लेकर मौके से फरार हो गई थी आरोपियों ने ज्रेल में ही प्लाणिंग बना ली थी कि वो बाहर आकर लूट की वारदात को अंजाम देंगे आरोपियों के पास से एक बाइक करीब 1,5,000,000 कैश और एक टेंपो वरामत किया क्या है फिलाल अब सभी आरोपियों को न्याई खिरासत में भेच दिया क्या है